वॉल्म स्प्रेड अनल से स्क्रीप और आज एक डीप डिसक्शन एक डीप डाइब हम लोग आज के दिन करेंगे जितना हो सकेगा अच्छे से हम समझाने की कुशिश करेंगे और इसको कॉंसेंट्रिशन के साथ समझने की कुशिश कीज़ेगा बेक्स बहुत हेल्प यह आपके कर देगा ड्रेडइग के तोरह अपने चार्स को रेड करने में जो इस वीडियो की लेंद थोड़ी से ज़्यादा हो वीडियो के इंफरमीटिव लगता है तो इसको सिर्फ अपने तकी सीम की तना रख करके अपने फ्रेंट सरकर में आप शेयर किजाएगा और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसको जरूर से जरूर लाइक किजाएगा कोमेंट किजाएगा और अगर चैनल पर आप पहली बारा हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजाएगा Simple language में आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जब demand increase होती है और supply कम होती है तो price का increase होगा जब supply ज्यादा होने लगते हो demand कम हो चाती तो price का slow होने लगेगा कम होने लगता है supply and demand का simple सा rule और simple सा funda यह होता है अब आप इसको चाहे जितना भी शब्दों में आगे पीछे उपर नीचे कर लो लेकिन आखरी में आ करके पहुंच होगी आप यहीं पर कि demand बढ़ेगी, supply कम होगी, price increase होगा supply ज्यादा होगी, demand कम हो जाएगी, तो price नीचे गिरने लगेगा पूरी market issue की उपर काम करती है, यह सुनने में बहुत अच्छा लगता है आसान लगेगा, easy लगेगा, बट अगर आप less experience हो, आप भी नए हो तो हो सकते हैं यह चीज़ समझने में आपको तोड़ा सा time लग जाएगी, अब जब हम यह बोलते हैं कि price का demand बढ़ेगा, demand ज्यादा होने का मतलब क्या होता है, कि price जो अपने support पर होगा, तो volumes increase होती है प्राइस जैसे जैसे अपने support पर होगा, इसके अंदर volumes increase होती है, इस तरह से volumes की increase होगी और price एक तरह से support पर रहेगा, बिलकुल एक support पर रहता है इस तरह से, और volumes इसकी increase होगी और price जैसे resistance पर जाते हैं इसकी volumes कम हो जाती है इसका मतलब होता है कि उसके अंदर जो demand है वो ज्यादा हो रही है supply उतनी नहीं हो पा रही है Second है मारा law of cause and effect कोई भी movement आप देख रहो या चार्ट के पर कोई भी effects गिर रहे हैं कोई भी एक movement भी हो रहा है तो उसके पीछे का reason क्या है price आपका किसी resistance point से नीचे की दिशा में गिर रहा है या फिर एक support से उपर की तरफ जा रहा है तो क्या accumulation है या distribution है mark up है या mark down है इसके अपने कुछ reasons होते हैं कुछ भी आप देख रहा है चार्ट में अगर price आपका नीचे की तरफ गिर रहा है तो ये एक effect है और उसके पीछे का reason क्या है कारण क्या है इसको समझने के लिए फिर हम लोग cause and effect का use करते हैं क्योंकि कुछ भी अगर इस stock की पीछे हो रहा है या फिर markdown का move आया क्या next time हम इस चीज़ को देख करके अपने traits को और भी ज़्यादा perfect या pure बना सकते हैं वाइकओफ का third law है effect and results का effect and results को अगर समझने है आपको तो simple way में ऐसे समझें कि आपकी एक volume है जो एक normal सी volume है इस पर price का जो movement हुआ वो just for example 0.5% का हुआ volumes हमारी 1 million के आसपास आगई जह इतनी वे 1 million volumes में 0.5% का move एक stock के अंदर हुआ एक दिन पहले 1 million volume है second day 5 lakh volume ही आई है but next day जो volume बन रही है वो just half volume है मतलब 5 lakh के आसपास की volume है price का जो movement है ये previous day की price की movement से ज्यादा है एक बड़ा price का movement है ऐसा आपको कई बार charts में दिखता होगा कि volumes तो कम आ रही है बट price का movement ज्यादा हो रहा है अगर हम compare करेंगे previous volume से और previous price से तो यहाँ पर 1 million के आसपास volume है and price का movement 0.5% इसके बाद में half just volume हो गए बट price का movement बढ़ गया क्या यहाँ पर हमें यह समझ में आ रहा है कि effect के जरिए यहाँ पर हमें जो result शो हो रहा है वो तो ठीक है बट इसके अगले दिन effect तो उतना है ही नहीं बट result की इतना बड़ा कहां से आ रहा है कहीं ना कहीं सोचने वाली बात होगे क्या हम इसको diversion बोल सकते है price का move downside की तरफ गिर सकता है अगर यह down से upside की तरफ जा रहा है या up से downside की तरफ आ रहा है volumes का में price का move ज्यादा है तो क्या है यहाँ से price turn हो सकता है उपर की दिशा में effect and result को इस तरह से हम लोग योज़ कहते हैं technical world में prices की movement को समझने के लिए breakout हो सकता है या नहीं हो सकता है इसको देखने के लिए इसको पकड़ने के लिए तो यह basic से तीन concepts हो गया है हमारे Richard Wykoff के market को चार पार्ट में डिवाइड किया गया एक accumulation, second markup third distribution, fourth markdown accumulation and distribution क्या होता है आप सभी लोग इस चीच को जानते होगे शायद ही कोई होगा जो कि accumulation and distribution को नहीं जानता होगा simple way में price आपका एक sideways zone में रहता है यानि के support ये पूरा का पूरा जो आपका sideways zone है ये support area होता है इसके बाद में markup again distribution start होता है और फिर ये markdown होता है ये वाला भी जो point होता है ये पूरी तरह से आपका sideways zone होता है इस तरह से market के यही 4 phase होता है इसके अलावा कोई 5 वा phase नहीं होता है या तो trend करेगे ये sideways या तो trend करेगे sideways तो trend करते वक ये markup या फिर markdown में आता है और इसके अलावा जो दो parts बनते हैं accumulation Accumulation. What is accumulation? Accumulation is nothing but a sideway and range-bound market activity that happens after an extended downtrend. Price नीचे की दरफ गिर रहा है and यहाँ पर price के अंदर एक sideway market ने movement करना है start कर दिया. This is the phase where smart money trades and big institutional players try to accumulate or acquire positions without moving the price too much to the upside. इसके बाद में distribution. Distribution is the exact opposite of accumulation. It's a sideway range. यह भी होता है और sideway आपका यह भी. Market activity that happens after an extended uptrend. मतलब price uptrend में जाने के बाद में एक sideway zone में आती है. इसको हम लोग बोलते हैं distribution. Accumulation में price हमेशा नीचे की तरफ होगा और distribution में price हमेशा ऊपर की तरफ हो. Distribution के बाद जो movement आता है इसको हम markdown कहते हैं और accumulation के बाद जो movement आता है इसको हम markup. This is the phase where smart money trades and big institutional players try to distribute or sale. Sale of their positions without moving their price too much to downtrend. Distribution है ना upside में. This is the phase where smart money moves traders and big institutional players try to distribute or sale. यहाँ पर distribute करने के कोशिश करते हैं otherwise sale करने के कोशिश करते हैं. अब आगे बढ़ते हैं अब इसके कुछ example हम आपको दिखा यह होगा हमारा accumulation का phase. Accumulation के बाद में price का move धीरे धीरे आप देखोगे के downtrend में जाता है. Price related after the accumulation phase. इसके बाद में यह downtrend था अब downtrend से पहले जो price हमारा upside की तरफ रुखा होगा वह होता हमारा distribution. यहां पर जाकर के market में distribution स्टार्ट हुआ और distribution के बाद में price फिर हमारा नीचे की तरफ आ गया. जैसे यह price ने downtrend में जाकर के side way move दिखाया तो इसको बोलते हैं accumulation and accumulation जब खत्म होता है तो इसके बाद में फिर uptrend. जरूरी हैं के price में जब एक बाद distribution हो रहा है एंग distribution हो जाने के बाद में market में markdown दिखाया और फिर यहां से हमेश़ा आपको accumulation ही start होगा या accumulation होगा। फिर अगर market नीचे की तरफ आरी तो हो सकता है यहाँ पर भी distribution हो, price जब upside की तरफ जा रहा तो may भी chance है कि यहाँ पर accumulation स्टार्ट हो जाए, जरूरी नहीं है, accumulation के बाद में distribution हो या distribution के बाद में accumulation हो, continuously यह दोनों patterns चला करते हैं साथ साथ में, जब देखना है न तो यह धीरे धी देरे practice से आपको समझ में आने लगता है, इसका just opposite देखिए, यहाँ पर देखिए, यह पूज दरह से अपना uptrend है, up, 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 यह हुआ एक तरह से distribution, distribute करना स्टार्ट किया गया, और फिर यहाँ से downside, यह भी हो सकता है, जब price हमारा downtrend में हो, तो यहाँ से फिर से एक जैसे, VSA, V, volume, volume spread analysis, अच्छा है, यह होता क्या है, volume spread analysis, actually, एक smart money, जो concept होता है, smart money concept, उसके अंदर यह VSA आता है, smart money concepts में, एक शब्द इसके अंदर use किया जाता है, validation, second आता है, validation और diversal, validations and diversions के तुरू हम यह पता लगाने की कोशिश करते हैं, कि prices के जो movements है, वो किस तरह है, actually, price का movement कभी fake, हमारा ऐसा believe है, कि कभी वो fake नहीं होता है, वो हमेशा कुछ न कुछ indicate करने की कोशिश करता है, stock to stock के चीज़े depend करते हैं, और हम एक ideal stocks के example के तुरू ही आगे की रहेंगे, वो stock जिसके अंदर सौधा चलता हो, भारी मात्रा में सौधा चलता हो, nifty-fifty के आप सारे stocks लेलो, आप reliance को लेलो, आप हिंदुस्तान उनी लिवालो, टाटा स्टी लेलो, टाटा कंजुमर लेलो, टाटा मोटर्स लेलो, आप फार्मा सेक्रेस के stocks लेलो, डिविस लेल, मतलब जितने भी एशिन पेंट कर रहा होगे, बर्जर पेंट होगे, अच्छे stock, जा स्टाइल है, इंडियो है, इन इस स्टाउक के जामपल से थो, अब वैलिडेशन में क्या होता है, देखिए, वैलिडेशन का मतलब होता है, कि जितनी वॉल्यूम, जितनी मूफ बड़ा होगा, यह डाइवर्जन होगा, डाइवर्जन के थूख क्या हम लोग करते हैं, यह पता लगाने के कोशिश करते हैं कि क्या यहाँ पर smart money, एक retailer को, या फिर अपने से छोटी quantity में कर रहे, trades को trap कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कोशिश करते हैं यह पता लग बेसिक थ्री उनके लॉस होते हैं, प्रिंसिपल्स आप बोल सकते हूं, तो वाइकॉफ के थ्री बेसिक, अच्छा इन प्रिंसिपल्स में है क्या, इन्होंने इन तीन प्रिंसिपल्स में क्या बताया है, वाइकॉफ में बस्ट, जो सबसे पहला होता है हमारा, उस दिन मी ल का law of effect and result law of cause and effect effects and result यह तीन basic laws होते हैं और यह जो diversion है ना diversion और validation यह आते हैं वाइकॉफ के third law के अंदर effect and result में देखिए effect मतलब volumes natural है और उसके according हमें यहाँ पर देखनकों मिलरा है बट यहां पर volumes unnatural कम वाल्यम के अंदर इतना बड़ा result देखने को कैसे मिल रहा है क्या रीजर इतना इतना जधाथा मुव्मेंट हमें कैसे देखनओ को मिलता है क्या हो सकता है क्या यहां पर deme adapte अगर यह बेरिश केंडल्डल है आध व्येरिश केंडल में कम वॉल्यम और बढ़ा तो क्या मतलब हो सकता है, कि यहां पर कहीं न कहीं सेलर्स ट्रैप कीया जारे हैं, वॉल्यम कम है बPrize का मुव ज्यादा है, तो यहां पर बढ़ा मुव या फिर केंडल सी आपकी देख करके, red candle step करके यहाँ पर कोई भी shot करेगा न लेकिन smart money क्या कोशिश करता है कि यहाँ से उसके अंदर buying start होती है क्योंकि वो देख रहा है volume कम है price तो जादा है कोशिश करता है trap करने के सब कुछ आखोगे सामने होता है हमारी और फिर यहीं से price आपका move कर जाएगा upside की तरफ यह होता diversion और इस तरह से जब price आपका upside की तरफ बढ़ता है volumes भी आ रहे हैं price भी आपका upside की तरफ जा रहा है तो price थोड़ा सा sustain होने की कुशिश करता है यह आता है अपमारा law of effect and result के अंदर इसके बाद में जो आगे की चीज़े है जैसे कि कुछ basic लोग इनके concept होते है basic concept का मतलब तीन या फिर चार एक हम आपको चीज़ बताएंगे चार केंड़स की वह ट्रिक है छोटी से ट्रिक बोलेंगे इसको हम day time frame पर उसके तुरू लेवल मारकर इसके लाबा कुछ छोटी छोटी चीज़े है वह समझ लीजे जैसे candles में हम लोग क्या देखते हैं दो तरह की candles होती है आपकी doji और dragonfly ये सब कुछ ने दो तरह की candle only two type of candles first wide spread second wide spread और narrow spread यह दो ही तरह की candles होती है इसके लाब और कोई तिसरी candle है wide spread candle जो की strong candle होती है एक अच्छी खासी body बनी है wide spread है narrow spread में क्या होता है चोटी candle होती है मतलब वो देख कर कि आपको लगए इसमें जान नहीं चोटी से candle बन गई narrow spread होती है wide spread में volumes का जब यूज़ करते हैं अच्छा यह क्या है wide spread और narrow spread वगएर यह सब क्या चीज़े है देखिए अब हम आपसे जब बोलेंगे ना कि इस candle को हमें अगर denote करना है इसे हमें denote करना है यह में denote करना है तो हम कैसे बोलेंगे कि वो जिसमें दो चोटी चोटी विक होती है और बड़ी सी body होती है वो वाली candle में mark करके दो या वो कि इसमें body बड़ी चोटी होती है और विक बहुत ज़्यादा होती है वो वाली candle में डून करके दो या अगर आपको किसी को पढ़ाना है तो आप कैसे पता होगा समझाओ कैसे समझो गया प्रोफेशनली जब हम लोग काम करें तो इस candle को हमने एक नाम दे दिया ये narrow spread हो गई और ये wide spread हो गई सुने में भी अच्छा लगता है और ठीक है नाम के तुरूज आप नाम ले रहे हो ना wide spread तो वो एक picture बन जाएगी सामने अच्छा बाकिस से यह नहीं कि इस candle को wide spread candle कहते हैं इसमें body इतनी होती है इसकी विक ऐसी होती है तो उससे कुछ पैस वो नहीं बनता आपको एच्छा ऐसी होते हैं इससे बड़ा profit होता होगा ये सब नहीं है बसके candle को समझना है उसको हम लोग ने नाम दे दिया समझने में आसानी हो जाती है हम आपको बोलिंग wide spread आपको खट से आपको दिमाएं में क्लिक कर जागा है ये wide spread ये narrow spread इस वे से नाम देना जोरी होता है कई लोगों का सवाल होती है क्या है ये तीन और ये falling rose और ये फलान एटिम पर ने वह एक पहचान है उसके अपनी wide spread candle में क्या होगा जैसी जो चीज़ अभी हमने बताई है कि एक volume और price ये बिल्कुल same रहेंगे इसको हम लोग बोलते हैं validation diversion opposite जो चल रहा है उसके opposite ही हो सकता है कुछ diversion बिल्कुल सीधे सीधे हो रहा है सीधे चल रहा है इसको एक example के तुरू समझें देखें जैसे कि simply जो इसका अपना time हम लोग रखते हैं वो day time रिम होता है जैसे आपकी ये candles बन रहे है या इनको ना लेते हुए आप एक काम करो जैसे ये narrow ranges candle से हाँ ठीक है यहां पर देखें आप सब्सक्राइब कर देता है यहां पर क्या देखनों को मिल रहा है volume भी है और price भी है इसके according जब आप compare करोगे तो यह देखिए narrow बन रहा है बट यह वाइड है यहां पर देखो volumes के breakout है यह सही है मतलब volume भी आरे और price नीचे गिर रहा है volume आ रही है price नीचे गिर रहा है मतलब ठीक है sustain होने की कोशिश कर सकती है market यहां से यहां पर किस तरह कोई trap नहीं है यहां पर देख कितने सारे example है आपके पास wide spreads में wide spread और validations validations in the sense कि देखिए जैसे यह देखिए आप यह है ना validation कि price आपका नीचे तो गिर रहा है बट volumes नहीं है कम volume है ना validation है बिल्कुल सीधा simple चल रहा है कम volume है और कम body बन रही है validation और example लिजा आप volume price volume price जितनी volume उतना प्राइस का movement इसमें होता है गया ना जो वाइकॉफ का थर्ड हमने आपको बताया है effect वाला cause और effect तो इसमें volumes simply हम लोग देख लेते हैं यह कि जितनी volumes हमारी आ रही है क्या उसी तरह का price का movement हो रहा है law and effect जो गिर रहा है हमें उसका result देखने को मिल रहा है effect और result जो effect है वह result है यह validation के अंदरा जाएगा अब इसके बाद में diversion क्या होता है diversion में आपको volumes तो ज्यादा देखेंगी बड़ प्राइज उतना अच्छा नहीं देखेगा जैसे लास्ट से शुरू करते हैं यहां पर देखेंगा यह होता है diversion में खुद रीट कीजिए इसको diversion में क्या हो रहा है ठीक है न बट 20 को क्या हुआ है 19 से ज्यादा 20 को volume आई है बट प्राइस का movement तो है यह ने देख रहा है और 20 से ज्यादा 23 को आया है प्राइस उपर भाग रहा है कि बहुत बड़ा movement तो है नहीं और जबकि उसके अगले दिन हम देख रहे है कि 23 से कम volume 24 में यह बट प्राइस का movement देखें प्रिवेस की candle प्रिवेस टे की जो candle उसे ज्यादा है कि हम लोगों को देख करके यह नहीं लग रहा है कि यहां पर प्राइस के इंदर डाइवर्जन चल रहा है प्राइस उपर वॉल्म वी उपर प्राइस अपने लोगों को प्रोटेक्ट कर रहा है हाई को ब्रेक कर रहा है वॉल्म ज्यादा रहे हैं प्राइस का movement नहीं हो रहा है वॉल्म ज्यादा हो रहे हैं प्राइस रुका हुआ यह divergence होते हैं अच्छा इन सब चीजों से हमें यह पता चलता है कि यहां पर किस जगह पर smart money हमें trap करने की कोशिश करते हैं यह सारी चीज़ें मदद कर देती हैं आपको जब हम day time frame पर reading करते हैं कि price देखे हमारा upside की तरफ तो जा रहा है और यहां पर high किस ने लगाया है वालूम के साथ में price उपर की दिशा में close हो गया है न और अगले दिन इस वाली candle को break करके price पर मरा नीचे की तरफ गर गया अब यहां पर क्या कर रहा था यह लोग को break कर रहा है लोग को protect कर रहा है लोग को protect कर रहा है यहां पर जाकर के एक range बना दी और जैसे ही range को break किया इसके दर देखे एक move आगया बड़ा सा अब price तो मेरा नीचे गिर गया है जिसको किसी को भी आप दिखा दो वो ठीक price गिर गया नीचे क्या गिरने से पहले इसने इसके पर कोई support बनाया यहां पर वह अभी price वहां पर है नहीं क्या हम लोग अभी यह मान सकते हैं कि 42,615 यह इसका एक support एरिया है price ने कितनी बाहर देखे यहां से rejection लिया है one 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 एक दो तीन चार है ना उपर की तरफ जाकर रहे है प्राइस पर नीचे की तरफ है जब भी जब भी price 42,615 पर आ जागा ना यह reject हो जागा यहां से कोशिश करेगा कि market यहां से आपको down side की दिखेगे जब तक price 42,615 की नीचे है price आपको नीचे की तरफ ही दिखेगा अगर इसको उपर जाना है ना तो 42,615 को break करना पड़ेगा उपर की वरना 42,615 की नीचे जब जब शॉट मारेगा मतलब जब जब यहां से support ब्रेक करेगा जब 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 यह सब्रेक करेगा market नीचे गर जाएगे उपर जाना है बैलेश्चे पंद्रा के उपर reject होकर कि इसको resistance को break करना होगा price उपर निकल जाएगा super resistance area जो इसका बन रहा है हमारा वो बनेगा 43,078 क्यों यह diversion देखो आप है ना एक narrow spread candle form हो रहे है volume to increase हो रहे है बार price के नंदर कोई बड़ा move नहीं है और उसके बाद में इसको बोलते है validation कि price नीचे गिर रहा है volume भी नीचे आ रही है मतलब क्या इसका वन टू ठी जितनी वालूम है उतना प्राइज है जितनी वालूम है उतना प्राइज नहीं है प्राइज नीचे गिर गया सीधे इसलिए हम बोल रहे है कि प्राइज जिस रेंज से नीचे गिरा है न सेलिंग जोन है पूरा ही है बाइल इस शे पंद्राग नीचे जब-जब मार्केट आपकी सपोर्ट ब्रेकर रही का आप ट्रेड मार देना ट्रेड मार देना नहीं मार देना इसके उपर डिसक्रशन ने कर एक तरह से वैलिडेशन हम समझा रहे है और डैवर्जन वैलिडेशन के बीच का फर्क समझ में है ना डैवर्जन एपोजीट हो रहा है कुछ दिख कुछ रहा हो कुछ सकता है और वैलिडेशन में समझ में रहा है ठीक है जो है सही है जैसी बाइटिंग करू आप अच्छा यह तो विससे होगा है क्या है यह संडेस्टूट वैलिडेशन इन डैवर्जन विद भिस क्या बोलते हैं कि नाम भूल ले सपोर्ट रेजिस्टेंस या फिर सप्लाइं डिमांड जोन होगे न उसके जिए पर करते हैं एक चीज़ समझेगा अब मान लीजिए हमारा यह पॉइंट है यह हमारा एक एरिया है यह मेरा डे टाइम ट्रेम का कोई पैटन के थूरू हमारे प्री-डिफाने अपने कुछ ऐलियास यह मेने माक कर लिये हैं इसके बाद हो क्या रहा है यहां पर एक्चुली वाल्यूम्स गिर रही है और प्राइज हमारा ऊपर भाग रहा है वो नेरो डेंज बनाते हैं प्राइज हमरा उपर जा रहा है नर सेवन नर नाइन नर थी क्या हो सकता है अब देखिए अभी तक हमने जो यूज किया VSA का नेकेड यूज किया है अब हम देख रहे हैं कि अब हमने जो लेवल अपना माट क्या हुआ था उसी लेवल के पास में प्राइस पहुंच रहा है और यहां पर हमें डाइवर्शन शो हो रहे है क्या लगता आपको अगर एक एडिय तक पहुंचते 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 प्राइस अपनी वॉल्म को कम कर रहा है तो चांसे आर वेरी हाई कि प्राइस उपर तो जा रहा है बड़ में भी हो सकता है उसके अंदर स्टेंथ नहीं है लिक्विडिटी ब्रिक की जा रही है लिक्विडिटी खतम की जा रही है जस प्राइस उपर जा रहा है लिक्विडिटी लेने के लिए यहां से लिक्विडिटी आपकी ड्राइउ हो जाने के बाद में प्राइज में भी चांस है कि प्राइज से नीचे कर जाएगा एक तरह से केंडल के कलर को हम लोग प्रेट कर सकते हैं कि नेक्स टे केंडल कौन से बन रही हम आपको चीज बताएं देखिए एक सिस्टम बताते हैं सिस्टम यह हमारी अपनी अब्जर्वेशन है जब भी आपको दो केंडल कम वॉल्यूम के साथ देख जाएं वन टू हमेशा ऐसा नहीं होगा 60-70 परसेंट ऑफ टाइम नेक्स टे की जो केंडल बनेगी यह ऑपोजिट बनेगे वन टू अगर कम है वॉल्यूम अगर वॉल्यूम कम है तो नेक्स टे की जो केंडल आपकी बनेगी ठीक है ना एक्जांपल दिखाने को यह जैसे डे टाइम में हमें प्राइज नहीं देखना मतलब नहीं है यहां पर लीजिए इधर ही देखिए एक दो नेक्स टे केंडल अभी हमने कैसा कि क्या बोला अब कलर प्रडिक्त करो उसका यहां पर फेल हो गया नहीं हुआ यहांपर मालूम है कि अगर दो केंडल्स हमारे पास रेड में फॉर्म हुई है तो नेक्स टेम में करना बाई अगर सेल होगा तो जाने दूज़को हमें रहेंगे ट्रेड आप हम देखेंगे मौक्षा अच्छा सा है ट्रेड मार्ने का भाई ही करेंगे स्लिंग नहीं करेंगे यहां पर क्या हुआ बेबर जनेना स्च छांस बहुत जादा होंगे कि आप आपका ट्रेड से जाँ जाना जाँ हम बाई करेंगे से फिर देख लो आप यहां पर क्या हुआ है पैसेंचे की तरफ गिरा है न हमें अगले दिन सिर्फ बाईंग करनी है नहीं करनी से लिंग नहीं करेंगे गिर रहा है गिर जाने तो वॉल्म इसी लिए इतना पावर्फुल होता है मतलब बह बाउस ओने के चांशेज तो ऐसे ही कम वह जाएंगे फिर सेटास कंट करते हैं ठीक है अगले दिन क्या उसनी के डिर्क्शन कीbles सिर्फ बाई करो से नंहीं अगर हुआ थो अपने लिए घ्रिंगस्वारा का आ है ना प्राइज नीचे की तरफ गिर रहा है ओके नेक्स्ट रेट केंडल हमें देखनी है रस सिफ सेलिंग कुछ नहीं बहुत सारी चीज़ें यह क्या यह तो सिफ एक जहला के चूटी से हमें दिखाई आपको हम इसलिए बोलते ना कि यह सारी चीज़ें डेरिवेटिस काम करना बहुत आसान हो जाएगा अपके लिए प्राइस पकड़ तो बनाओ अपनी लेकि इतना सब हो जाने के बाद में अभी भी हम एक अपने लेवल का जो हमारा अपना परसनल है वो टार्गेट बस पूरा हो जा बिस क्राइए हैं अगर तो शाहे क्लास में 20 लोग है तो आगर हम घलत नहीं तो साथ अगर हम ऐंगहाई है तो जोड़ा सा प्र arguments बासे पे रेड मारना हसान हो जाएगा फके लिए देटिसफ नुंक्सान नहीं होने सब अपना पहला जो प्रियोरिटी और नुक्सान नहीं हो Works प्रॉफेट हम बना लेंगे बस पहला जो जिम में पैसा है वो जेब से जाने नहीं चाहिए कूरोब ये इतना आसान हैं जितन आसानी से हम बोल देởाकर बहुत मेनत लगती है जहसब मार्केट बन जाने की आखने दों केंडल गरीन बन यागली रेट बन बन जाने के बाद हम बता रहे हैं लाइब मार्केट में आओ तक पसीने छूड़ जाता है फिर और इसलिए हम जतनी प्रैक्टिस आपको कराएंगे सारी life marketing होगे कुछ भी आपका backtest नहीं होगा कुछ भी backtest नहीं है और ना dead charts को पर अभ्यास होगा सिफ life market ये होगी आपका कहां पर थे भूल गए है हाँ यह हो गया आपका वी एसे का हम लोग जो यूज करने वह इसके तुरू कर रहे हैं अच्छा एक और चीज जल्दी जल्दी में आपको बटा दें और जिसको हम देखते हैं या तो हो गया trend line आपके या आपको जो predefined level हो गया candle patterns है आपके या candle होगे और single single candles होगे single candle के जो formations होते हैं इसके बाद में आपके लेवल है ना हाय टाइम प्रिम की लेवल होगे इसके बाद में आपका supply इंडिमर्ड होना जागा इसके साथ में करते हैं अकेले इसका यूज नहीं होगा अप इसका यूज कैसे क्या होगा यह बताएंगे मों को किस तरह से होगा अभी जैसे एक चीज हमने बताई है इसके लाव पर आपका ट्रेंड लेना जागा support वह आ जागा इसके साथ आप मिला देने भी इसको काम को जागा चलिए और डाइवर्जन आपको समझ मैं आजाए और डाइवर्जन और वेलिडेशन के जितने भी हमने एक्जांपल ती वह आपको समझ मैं है और यह से का एक छोटा से कह सकते हैं कि जो परीचह है वह आपको मिला होगा नेरो रेंज स्कैंडल जो बनती है और के तू अप तू जों कि मतलब क्या होता है सि्म्प्टी फर्स्ट ाफ रिवर्ड आपको देखने न कई सारी फॉर्मिशन्स को तुर्वेर्डिस होते यह जो मतारे न इसको भी दखो तू अप एक तो यह formation बन गए इसके बाद में two down color कोई matter नहीं करेगा color कोई matter नहीं करेगा अच्छा इसके पीछे का reason गया color के matter नहीं करने का एक जो candle आपकी form हो रही है जो एक candle बन रही है वो normal है पहली candle आपकी normal है उसके बाद में जो second candle आपकी निकल के आई न प्रीवेस से ज्यादा की volume आ गई है उसके बाद में फिर volume कम हो रही है देरे देरे फिर volume कम हो गई इसका मतलब क्या है एक level तक जा हमारा price पहुंच रहा था तो volume ठी थी increase हो रहे थी इसके बाद में अचानक से volume गिरने क्यों लग गई एक में भी गिरी दो में भी गिरी और यह तीजरे में क्यों गिर गई अब यहां पर आपको price के movement किस तरह के देख सकते है ideal condition में जानना है कैसे वो price के movement हो तो यह इस तरह का और इसके बाद में फिर market में भी chance है mother candle आपको देख चाह है ऐसे करके प्राइस के यह श्विंग बन सकता है और नहीं तो फिर इन चार के अड़िसका आप देखोगे तो इस तरह से भी बन सकते हैं यह ऐसे करके simply आप यह जो structure है इसको देखना है first वाली वॉल्यूम नॉर्मल फस्ट वॉल्यूम नॉर्मल second वॉल्यूम ग्रेटर देन फस्ट वॉल्यूम थर्ड वॉल्यूम आपकी लोवर देन क्या बोल सकते है second वॉल्यूम और fourth वॉल्यूम लोवर देन फस्ट वॉल्यूम नॉर्मल 2nd Volume greater than 1st Volume 2nd Volume 3rd Volume lower than 2nd Volume 3rd Volume 2nd से कम है और 4th Volume lower than 3rd Volume तो 4th Volume आपके 3rd से कम होगे इसके बाद में color matter नहीं करेगा इसके अंदर और जो भी price बनेगा यहाँ पर अभी हम आपको दिखाएंगे चलके price की marking किस तरह से के जाएगे बस इसको ध्यान रखना यह भी VSA का ही एक form होता है Volume and Price की Analysis के तरह हम यह पता लगाने की कुशिश करते हैं कि क्या price को जो movement है वो normal movement हो रहा है या price की जो movement हो रहे है उसमें smart money हमें trap करने की कुशिश कर रहा है क्या यह movement unusual तो नहीं है दिख कुछ रहा है और हो कुछ रहा है Average Volvo से ज्यादा की volume आरी है बड़ Price का movement कम है Average volume से कम volume आरी है बड़वेंट मुव्मेंट हाई है कम volume में बड़ा movement होई नहीं सकता अगर हो रहा तो मतलब गडबड है बड़े volume में चोटा move नहीं हो सकता मार्केट है होता है अगर हो रहा तो मतलब कुछ न कुछ गड़बढ़ है देखना पड़ेगा थोड़ा सा अवेर हो जाना होगा इसकी फॉर्म्स काफी सारी लग लग होती तीन केंडल की विदियो जो हमने दिये आपको पास एक फॉर्मेशन होगी वी एसे के नाम से चैप्टर ही है पूरा वी एसे के नाम से उसको देखना काफी सारी चीज़ी क्लियर हो जाएंगे एक नॉर्मल जो होता है ना कि क्या बोल सकते हैं इंट्रडक्शन वो यह है उसके साथ-साथ यह फॉर्मेशन जो कि हम चाहते हैं कि अपकी पूरे वीक आप पूरे वीक इस फॉर्मेशन के प्रैक्टिस करो फिर्स्ट वॉल्यूम नॉर्मल सेकेंड फर्स्ट ज्यादा थर्ड फॉर फैट जैसे हमने यहाँ पर लिखा हुआ अब चुप चाप चार्ट के उपर चलते एक दूए इसके बाद में सेथे हम आपसे कुछ अगर डाउट होता है तो फिर उसको क्लियर करता है प्राइस को देखने की जोरत नहीं कोशिश करिएगा यह सही है लेकिन यहाँ पर बन नहीं रहा है कुछ यह कितना है 2308 फर्स नॉर्मल सेकेंड थर्ड फॉर यह बन गया हमारा ग्रूप अब देखना है यहाँ पर मा इसके बाद में ऐसे ऐसे अब प्राइस में जो भी होगा आप हाइस्ट हाइं लोवेस्ट लो माक करोगी ट्रेड एग्जेकूट करने की जगा होगी यह वाली और कुछ नहीं करना है अभी हमने प्राइस देखा नहीं क्या हुआ है लेकिन आप देख लो सब कुछ हम डिली सही करना बस जितने भी ट्रेड एग्जेकूट करने यह फॉर्मेशन अपर कब बन कर किया थी यहां पर कंप्लीट होगी ना दो जुन को क्या हो रहा है क्या नहीं होना हम थर्ड जून से इसके पीशे पढ़ गए बस के थर्ड जून को मालू है कि यहां से बस में फॉर्मे बेट कर डालो इस तो बात ही छोड़ दो अगर हम यह चाहते हैं कि आगे की तरफ हम चल करें तो इसका एक मतलब यह भी होता है कि अगर 43,473,498 के पास हमें आगे की तरफ trade execute करना मतलब पीछे price कितना trade हुआ इस level से समझभा रहे है न हम कोई भी अगर level draw करते है उसके पास्ट में इस लाइन से कितने trade मारे गया है इस लाइन से कितने trade मारे गया है पास्ट में अब आप देख लो अगर हमने यहां से तू लो और टू हाई तू हाई टू लो से हमने ये वाला एरिया माग कर लिया अपना इस केंडल का है अब देखो प्रीवेस में भी तो प्राइस वहीं से रिजेक्ट हुआ है मतलब कि ये लेवल कहीं ना कें तो इंपॉर्टन है देख रहे हैं हमने क्या किया था हमने तो प्राइस को देखा तक नहीं फिर से हम देख ले रहे हैं यहां बना है कर लो सुरी ये वाला ये यह यह है अब यहां पर कहां बनगे यहां पर भी दो है एक, दो, एक, दो तीन, लो, नहीं यहां पर ज़्यादा है, इस जगे पर ज़्यादा है, इनको सब कुछ छोड़ देना, चार, पांच के लगातार बनती चलिया रहे है, तू हाई टू लो पूली जगा, जैसे यह आईडियल है, यह आईडियल है, बस यही लेना, तीन ही होन सब लोग सभी लोग वही मेरा वाटसेप नंबर है टेलेग्राम नंबर चाहो तो टेलेग्राम पर कोई भी डाउट हो जो भी चीज अभी तक हमने बताई है राकेश माइक कर सकते हो लोग अपने माइक कर देंगे आपका हलो जी राकेशी बूलिए मैं बोला तो सर कि यह मदर केंडल क्या होता है बता देंगे आपको अभी जो चीज बताई वो समझ में हैं यह कि नहीं समझा है कि जो 16 वाला था उसको आपने क्यों बोला कि इगनोड करने के लिए वहां पर तीन से ज्यादा ना वहां पर चार केंडल से चार क्यों मतलब 16 से पहले वाला चोटा उसका 16 बड़ा है फिर उससे चोटा उससे चोटा यहां पर देखे क्या हो रहा है हमें सिब 2 है टूलो चाहिए बट यहां पर क्या हो रहा है एक दो 3 चा यह सब्सक्रीं से पहले वाला शळब अले मैंibl Settings सेंनी से पाले वाला कांड़ में से ँसक्तिर पर फिर उससे कम उसे कम एक दो यहां खतम हो जानी चाहिए यह उन्निस में वोल्म कम नहीं है मतलब उन्निस में ज्यादा होनी तब यह फॉर्मेशन कम डिए इसको तो सर उन्निस तो जब आएगा तब मतलब देखेंगे ना सपोच करो एटीं तक ही है आज एटीं तो मां कर कर लो नहीं यह बिल्कुल बास सही आपकी उन्निस जब बन जाएगी तब में पता चलिएगा ना कि यह वाली फॉर्मेशन गलत है अगर उन्निस से पहले आप ट्रेड मार तो इसको मां कर लो पर जब उन्निस को यह केंडल बन जाएगी तब आपको लगेगा कि नहीं यह पर फॉर्मेशन नहीं यह सही नहीं तो आप उसको डिलीट मार दोगे अप जैसे यही है दो हाई बन गए यह दो लो हैं बन गए ना फॉर्मेशन कर सकते हैं आम लोग आप एक काम करो ना जो लोवेस लो पॉइंट है पर जो हाइस थाए माख को लो नेक्स देख लेंगे ह अगर अनलो बन गई छोड़ तो इसको यह जहां अब तीन से ज्यादा नहीं लास्ट वाली से ज्यादा है तीन से थीन थीन थर्ड फर्वरी से जादा होने चाहिए ठीक ना मार दो आप ट्रेड उन्त एन्तालीस बघ्र मार्दा गैस ब्राइस पांच तो 14,000 बैले सेवाइब उपर वह तो बैले से रांड नमबर ही ए यह देखने आप खुद देखो ना कितने स्ट्रांग लेवल है प्राइस उपर तो नीचे तो नीचे सिंगल साइड मुप कल देख ली जागा मार्किट और यह मंदे को अगर यहां तक आया प्राइस तो मंद आप से नहीं आप से नहीं बोलागों अच्छा ओकी अभी कोई वीडियो में राइट डाउन भी किया मैंने तो आपने जैसे जो रेकॉर्डिंग कर रहा है वो कुछ मिलेगा सर रैक्टिस के लिए मतलब इसको आगें फिर से देख सके वीडियो को में भी हम इसको तो कल और अगर पॉब्लिश नहीं करें तो भी वीडियो में डाल करें आपको लिंक शेयर करते हैं कि जैसे अब यहाँ पर कौन सा है तीस फैप थर्टी जो तीस है हम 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 हाँ ए और अड़र मतलब है से फ़ले थर्टी ऑगर सर अपने यहां पर इमार करने है आपके अर टू dom के से कब्रूण के करने से पहले अपन पहले उसको देख लेगे ना सब की पहले में इसने किया सपोर्ट लिया पार PhD Investment कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐख प्रिबेस को आपने मार बना रहेगा वो कॉंटूनियुर या ओके सर ओके सर लेटस्ट तुमारा जो बन रहा है वो मंटे को पता चल जाएगा या ओके सर थैंक्यों सर अनिल साथ मैं कमूट की शपने अभी है अभी अभी एससे को ले करके काफी सारी चीज़ें बताएंगे दीरी दीर करके बताएंगे यह एक तरह का में भी हो सकता है कि कलम या तो उसको पब्लिश करेंगे और अगर वाई चंसम पब्लिश नहीं करते हैं तो प्राइवेट वीडियो की प्लेलिस्ट में डालके वो लिंक हम आपको शेयर करेंगे जी तो सर एक मैंने और कुशना था जो चैप्टर वन मैंने देखा दो दिन स है वही चैप्टर वन ही देख रहा हूं मैं और उसमें कुछ डाउड था वह अभी क्लियर हो गया या बार में क्लियर करेंगे अभी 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 नहीं यह अपनी ओपन क्लास इसमें क्लियर नहीं ठीक है वाटसेप पर यहां में आप स्क्रिंशॉट बेज दिएगा और जो उख हुआ है अ अंजी अच्छा से क्या नहीं जिस कि दे चाहरा हुआ हुआ है की तो पनले के काल आ अप्नुन कोल कीजेए न sih कल काल कीजिए अन्जी सार इंजी सार अप्नून कॉल केज़ए जी सर थेंक कुछ अक्षे जी मैं कर्मूट की शुक्न नमस्ते सर नमस्ते अक्षे बुले अभी ये तो हो गया अपने मार्केट के लिए क्रिफ्टो के लिए या फिर फोरेक्स के लिए 4 आउर पे मार्क कर सकते सर 4 आउर 15 मिनिट ठीक एस और एक चीज सर ये सिलेबस शेर किया है के सर परी सिलेबस आपकी आज कौन सी क्लास है परस्ट क्लास है नहीं अभी आभी आपको कोई सिलेबस नहीं आपके ग्रूप में इंफॉर्म कर लाएगी जी सब शुक्रिया सर बस इतना ही पूछना तो है अमित आपने जैसे क्या था ना जो बॉलम तुरा डिक्टी जो तो दूसरा दिन उसका उपोजिट बनता है तो आप आपने जो अभी ये मार्किंग किया है तो आगले दिन मतलब मोस्ट पॉपलेटी जो गिटने की चांसे से तो धैन अगले दिन मार्केट नीचे गिर सकती है और अगले दिन मार्केट नीचे गिर सकती है और अगर नीचे गिर सकती है और अगर नीचे गिर सकती है और अगले दिन जाएगा उसका तो किसी को पता नहीं है मतलब वहां से डीजेक्शन दे तो देख सकते हैं बिल्कुल क्योंकि वह हमारे पास एक एज होंगे क्योंकि दूदिन के बाद मोस्ट पॉपलीटी दूसरा कंडल बनता है हां दूसरा कलर गडा कंडल बने गा मतलब वो एक एज लेकर चल सकते हैं खली पुछना था से जो कर सकते हैं सभी परफेक्ट है ब्रुकुल सभी तो और कुछ नहीं है भी फिर चार्ट देखेंगे फिर पूस पता चलेगा भेजेंगे चार्ट देखें बढ़िया से प्रैक्टिस किजए जितना हो सकें ज्यादा ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन अहां थी अनिल जी मैं कर्मूट की चार्ट में जो इंफर्मेशन ने 25-255 तारिख को बन रही है यह भी तो बैलेड बन रही है तो इसका हाई लो वन टू ट्री फोर यह वाली केंडल जी तू अब टू डू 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 रून रूल्स क्या फस्ट वाल्यूम और थर्ड वाल्यूम लोवर देन सेकंड वाल्यूम फोर्थ वाल्यूम लोवर देन थर्ड जो आप बता रहे हो उसमें थर्ड वाल्यूम यह सेकंड वाल्यूम ग्रेटर थर्ड वाल्यूम लोवर देन सेकंड वाल्यूम नहीं है अगर हम इसको मानके चल अगर कम होती तो इसकी मार्किंग फ़ेस्ट केंडल से लेके चलते हैं और फ़ेस्ट लोवेस्ट लोव हाइस्ट हाई चारो केंडल का हाँ चारो केंडल तो अभी किसी तरह के questions और doubts नहीं है ठीक है तो हम यह मान करके चल रहें कि जो भी चीज अभी हमने पढ़ाई है वो पुरी तरह से आप लोगो clear है और इसके आप लोग प्रैक्टिस करके हमें चार्ट के स्क्रीन शॉट शेर करोगा कल की class का time link आपको group में मिल जागा कल वापस हम लोग same time पर फिर से मिलेंगे और जो भी चीज हमने आपको अभी तक बताई है उसको अच्छे से practice करिएगा कल हम लोग simply एक काम करेंगे कि आज हमने जो चीज बताई इसके practice करने के बाद में आज के concept के उपर कल जो doubt होंगे वो clear करेंगे अभी इससे हम बता दे है आज जो चीज हमने बताई है इसको आप रात भर कल दिन भर practice करना back test के लिए हम नहीं बोल रहा है बस एक प्रयास करना कि जो formation है वो formation के आपको दिन आपके पास है तो इसको थोड़ा सा यूज करो यूटिलाइज करो जितना हो सके चार्ट के उपर marking करो कोई बीडाउट होता है ना तो कल की class में वापस हो एक एक डाउट क्लियर को मंडे से practice start को थो ठीक है चलिए राकेश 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 मा यह नहीं देखेंगे जो practice करेंगे उसमें यह नहीं देखेंगे कि उपर जाएगा या नीचे जाएगा ऐसा कोई prediction नहीं करेंगे हम लोग सिर्फ अभी mark करना है बस और टाइम फ्रेम सर्केश रहेगा मतलब मतलब ऐसे वैलिड कितने टाइम पर रहेगा है कितने टाइम पर रहेगा वैलिड देआंखर अच्छ अच्छ न अभी 15 मिनेट पर आप बता है तो मतलब 15 5-minutes ऐसा भी रख सेटेंगा वह क्रिप्ट के लिए क्रिप्युक्य अच् करना है तो सर कल तुम्हें शायद क्लास अटेंड नहीं कर पाऊंगा तो अगर कुछ इंपोर्टेंट होगा तो उसका वीडियो मिल जाए देंगे कल डाउट क्लेरेंस ही होगा अगर आपको ऐसा डाउट रहता है तो मैं वाट्सप कर दिएगा आप हमको क्लेर कर देंगे जो पढ़ाना था आज की सेशन में पढ़ा दी वह प्लास आपने टेंड ही कर लिए जी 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 कल डाउट ट्लेरेंस होगे सर अठीक है सार बाकि वीडियो का देख ली जगा सर मंडे वीडियो हम आपको प्ले करवाएंगे उसके टेंशन है वीडियो प्ले होजाएंगे सभ बस वो कल की थोड़ी सी दिक्कत थी एक फंक्टन अटेंड करना था तो उसके बिना शायद नहीं कर पाऊंगे कोई बात नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं यही था ओके सबी लोगों को अराम से जेतनी चीजे बताएंगे सबको रिकॉल करिए एक नोट बना ली ज बहुल जाओ गया नोट बूक पास में रखा करूँ कुछ भी लगे कि यह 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 चादम बहूल जाएंगी इसको नोट कर लिया प्रोड़ें नहीं सवाल आपकी मन में था एक्चुली वह सवाल आप भूल जाते हो थोड़ी देर में और आपका पॉइंट फिक्स हो जाता है दूसरे पर क्योंकि डिसकेशन जो चल रहा होता है आप सुनते वह ये बहुत पहले से सारी चीज़ेश एक बार हम शायद बुक पढ़ते थे कोई हमें नाम क्या था उसका अच्छी बुक थी तो उसमें बताया गया है ग्रुप की जो क्लासिस होती है न ये बहुत पुराने टाइम में हम लोगों के हां से बहुत बच्पन से गुरुकुल वग की आजाता है कि इतना सब कोमेर्शेलाइज हो चुका है कि आपके डॉट से मतलब ही नहीं है टीचर को जादर टीचर आपको ऐसे बिने आपके डॉट से उनको एक पैसे के लिए न देना नहीं है लेकिन हम यही कोशिश करें कि अगर आपके मन में डाउट है ना तो इसको जितना हो सके ज्यादा ज्यादा पूछ लो और ना नुकसान आपका मेरा कोई नुकसान नहीं हमारा बस इतना काम है अगर हमारे ग्रूप में किसी का भी हैंड राइस है तो उसका हैंड डाउन की प्था हैंड बना है छिपने में बहुत क्अपे अधेरे घ्रूप में असमें तरम्स हैं मैं दो सब्सक्राइब करेंगे उस में यहां कर्या उस्ते पहले का मन नर्मल क्या वा हम्रेगे ओने को चलेगा लास्ट वाली बश्यादा हुगी जो फिफ्ट केंडल है ना वो फोर्थ होता है जो टेलिजाम पे जो गुब बने है उसमें आपने दो बूप डाले है वीडियो तो क्या है मतलब उस पर पूरा फोकॉस करना है पढ़ना है वो पढ़िए कोशिश करें रोज दो तीन तीन चार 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 पेज़ रोज पढ़ि यह है कि थोड़ी बहुत बूप पढ़ने की भी आदत पढ़े नहीं मतलब आपका सिकाने का तरीका और वो बूप में जो सिकारे दो अलग चीज़े इसलिए मैंने पूचा सकते हैं वो पढ़िए बूप पढ़िए बूप जितना हो से कि अपनी फिल्ड में जिस भी फिल् तो वो जो लोग होते ना कोशिश कहते हैं उसमें से सौ लोग और काम करें तो एक-दो लोग ऐसे होते हैं जो बुक लिखके चले जाते हैं अच्छी जाओ बुक पढ़ रहे होते तो उन लोगों का एक्सपीरेंस भी साथ में उनको मिल रहा होता है कम कुछ नहीं प्रैक्टिकल ने तो कम्सक्राइब बुक्स में तो मिली रहा हो था पढ़ने में तो उसका बेनिफिट होता है कभी नुकसान नहीं पहुचाई ही व विट्सप बुलिए आपने जो कॉंसेट पर टाया तू वॉल्यूम का सेम और उसके नेक्टिन है ना उसके आपोजेट कलार का बनेगा सरे स्टॉक पर भी बैलेड है क्या सर हां कोई स्टॉक कोई स्टॉक बुलिए अ मीस या राइट सरस्क्कि नेक रेक है ओफिक स्टॉक बढ़ने नीचे गे नहीं और भाइट है तो करेंगे टाला उंकि खार में अक्य onc ciao तो यह जो फॉर्मेशन है तो उसको तो रिसेंट वारा इसको देखने का कि यह अगर वन मन पहले भी अगर है तो तो वह भी देख सकते हैं उसको जाने की जूरहती नहीं कि वन मन पहले नहीं उक्ते पॉर्मेशन लेगी ज्या करेंगे वो लेटेस महीं मिल जाएगा अभी भी ऐसी इसी कॉम्टिकेट सिच्वेशन हैं पर पड़े कॉम्टिकेट चार्ट को अगर पड़े तो शेर करते नाम को देख लेंगे उसको क् गनेश माइकर मिटेज़े हैं अलो जी गनेशा बुलिया है असार जुबलेट फूर में नौ जानेवरी में एक फॉर्मेशन हुआ है जुबलेट फूर कहां पर नौ जनिवरी से एरा जनिवरी अभी लेट अभी कोई टेकनिकल इसके फॉल मत कीजिए अब यहां फॉर्मेशन को करें तेकी देखना है अच्छा नौ से तेरा जनुरी आप नौ से तेरा हां सही परफेक्ट है तर पाच्वेशे केंडर केंडर मनें वो फूर्थ से भी ज्या परफेक्ट है जी वहार जी हां बोली आप आप हमर चार केंडर का जो फॉर्मेशन ही हो वहां रहे पांचमें दिन में आइक नहीं की पांचमें निंगान जासे ब्सक्राइब कि में हो रहा है अब हमें मंदे का पता चलेगें मंदे से परले माइद लिए लेवल है कि आपकी जो सिख्थ फेर्वरी की मार्केट रहे उसमें मार्केट खोज ते होते हुए रेट कंडल पॉसिबिलिटीज है वो रेट केंडल बन जाए गुरक साब आपका शायद माइक अन्मूट हो नहीं रहा है जी बुलीं सार अभी कुछ देर पहले का मेरे में विडियो यह नहीं चला है तो अभी जब बता रहे हैं मैं समझ नहीं पा रहा हूं मतलब अभी आदे घंडे सार मेरा चल नहीं रहा था अच्छा अभी कुछ भी समझ नहीं आ रहे है घा है अभी हम लोग कोश्चन अंसर कर रहे हैं और अभी चार केंडल की फॉर्मिशन बताई दि आपको समझ में आई नहीं समझ में कल का बेट कर लीजी वीडियों में अपलोट कर दें उसको देखिये जाए रिकोड़डे में लेगा साइथ हाँ हाँ ठीक गनेश साहब का तो ठीक है गनेश ऑप शाहिए तिक फिर एंट हैंड़ाइस नहीं किसे कहले ओके थैंक यू थैंक यू थैंक यू सब लोगों को गुड़नाइट और कल का कैसे क्या रहे गए वो हम गुरूप में आपको इन्सौं करें कर्क्रएंट प्रपताइट बर्साश्गर सलिओ लेगह गिका में अगे मिने रगपको ईन्सौं को इन्सौं करें इन्सौं का याया से बान स Griffith णवया करें लेहा कि लेम गएए श斌 बसके घर uda रहे की कि यहादों कि आ पहूआ कि कल का मही कि उमुईंक गवड़ाइब। झाल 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 झाल